मॉर्निंग बच्चों, आज हम निबंध पढ़ते हैं जिसका विषय क्या है? आज सारा संसार फैशन का दीवाना है। हमारा अधिकांश व्यवहार फैशन पर आधारित है। आपकी दृष्टि में, आपकी नज़र में फैशन क्या है और ये आज के मनुष्य को किस प्रकार प्रभावित कर रहा है या पश्चिमी सभ्यता के प्रभाव से फैशन एवं प्रदर्शन की प्रवृत्ति बढ़ती जा रही है, जिसके कारण अनेक प्रकार की समस्याओं का जन्म हो रहा है तथा नैतिक मूल्यों का ह्रास पतन हो रहा है। इस विषय पर अपने विचार लिखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। प्रस्तावना। शायद ही कोई ऐसा होगा जो शीशा देखकर ये नहीं सोचता होगा कि मैं खूबसूरत होता या होती, और यही इच्छा उसे अपने को सबके समक्ष समक्ष का समक्ष का अर्थ सामने आकर्षक रूप में प्रस्तुत करने के लिए प्रेरित करती है। प को ए, सौंदर्य प्रेम की ये भावना मनुष्य को संस्कारों से मिलती है। शायद मानव की इच्छा के कारण फैशन का जन्म होता है, परंतु फैशन कोई स्थायी सदा रहने वाली प्रवृत्ति आदत नहीं है। ये समय के अंतराल में बदलती रहती है, इसलिए हर काल के अपने अपने फैशन दिखाई देते हैं। फैशन का व्यावहारिक अर्थ नित नए परिधानों परिधानों का अर्थ कपड़ों से अपने आप को सुसज्जित सुसज्जित का अर्थ सजाना, सुसज्जित करना तथा अपने आप को आकर्षक का अर्थ सुंदर दिखाने की प्रवृत्ति या आदत। व्यक्ति स्वयं स्वयं का अर्थ अपने आप को अत्यंत बहुत अधिक आकर्षक एवं प्रभावशाली रूप में प्रस्तुत करना चाहता है, इसलिए वह बहुत अधिक आधुनिक वेशभूषा, केश सज्जा केश सज्जा का अर्थ बालों को संवारना आदि का आदि का सहारा लेता है। स्त्रियों की आभूषण प्रियता आभूषण प्रियता, गहनों के प्रति लगाव तथा बनाव श्रृंगार की प्रवृत्ति आदत भी उनकी फैशन प्रस्ति की परिचायक है। आजकल पाश्चात्य सभ्यता के बढ़ते प्रचार के कारण फैशन का स्वरूप ही बदल गया है। वैसे तो प्रत्येक युग में फैशन का बोलबाला रहा है। भारत की प्राचीन चित्रकला एवं मूर्तिकला को देखकर तत्कालीन फैशन की झलक मिल जाती है, पर आजकल पाश्चात्य सभ्यता के बढ़ते प्रचार के कारण फैशन का स्वरूप ही बदल गया है। अधिकांश युवक युवतियां ही नहीं, बड़ी आयु के स्त्री पुरुष भी फैशन की चकाचौंध चमक से भ्रमित होकर उसके प्रवाह बेग में बह जाते हैं। फैशन को बढ़ाना दे बढ़ावा बढ़ाने में चलचित्र का भी बड़ा योगदान है। जब फिल्मों में नायक नायिकाएं विभिन्न प्रकार के फैशन करते नजर न ज तो यहाँ पे र आते हैं, नजर र आएगा, नजर आते हैं तो चारों ओर उसका अनुसरण होने लगता है कि सब लोग उनका, उनके पीछे चलने लगते हैं, अनुसरण उनके पीछे चलने लगते हैं तथा फिल्मी वेशभूषा के अनुसार ही वस्त्रों की भरमार हो जाती है। पश्चिमी सभ्यता के प्रभाव से फैशन और प्रदर्शन की प्रवृत्ति आदत बढ़ती जा रही है। पाश्चात्य सभ्यता इतनी इतनी प्रभावशाली, यहाँ पे प्रभाव, प्रभावशाली हो गई है कि लोगों की विवेक बुद्धि विवेक बुद्धि सोचने समझने की शक्ति कुंठित हो गई है, कुंठित हो गई है, खत्म हो गई है। क्या सही है, क्या गलत है, ये सोचना ही बंद कर दिया है। फैशन में एक, फैशन में एक संतुलन होना चाहिए। फैशन के नाम पर भारतीय संस्कृति को तिलांजलि देकर पाश्चात्य के भारतीय संस्कृति को तिलांजलि देकर भारतीय संस्कृति की परवाह ना करके पाश्चात्य संस्कृति को अपनाना, तिलांजलि मतलब परवाह ना करना, तिलांजलि करके त्याग कर दे, त्याग कर पाश्चात्य संस्कृति संस्कृति को अपनाना अपनी ही जड़ों पर कुठाराघात का अर्थ चोट किए जाने के समान है। नवीनता लाना या परिवर्तन लाना बुरी बात नहीं है, लेकिन उनमें, उसमें शालीनता भी होनी चाहिए। शालीनता, नम्रता, फैशन के नाम पर नग्नता आधा गवाएगा, अश्लीलता, मर्यादाहीनता आदि सराहनीय नहीं है कि अच्छी बात नहीं है, सराहनीय प्रशंसा के योग्य नहीं है। इससे समाज में विकृति खराबी पैदा होती है। आज लोगों को Valentine day, April fool, rose day, mother's day, father's day आदि तो याद रहते हैं, परंतु माता पिता, गुरु आदि के प्रति आदर भाव याद नहीं रहता। फैशन का भूत विद्यार्थियों पर सबसे अधिक हावी रहता है। उनके वस्त्रों के डिजाइन, केश सज्जा, जूते, चप्पल तथा आभूषण आदि को देखकर उनकी फैशन प्रियता का सहज मतलब आसानी से अनुमान लगाया जा सकता है। आज तो लड़के भी कान छिदवाने लगे हैं। लड़कियां सलवार कुर्ता और साड़ी की जगह पैंट, जीन्स, शॉर्ट्स एवं कमीजें पहनने लगी है। दुपट्टा ओढ़ना तो प्राय लुप्त प्राय लुप्त प्राय खत्म ही हो गया है। युवक युवतियां के जूते, सैंडल एवं चप्पलों को देखकर हंसी आ जाती है। फैशन एवं प्रदर्शन की प्रवृत्ति के कारण अनेक समस्याओं का जन्म हो रहा है तथा नैतिक मूल्यों का पतन हो रहा है। विद्यार्थी अपनी संस्कृति एवं प्रवेश वातावरण को पूरी तरह विस्मृत भूल विस्मृत कर चुके हैं, भूल चुके हैं तथा अंग पर तथा अंग प्रदर्शन करने में जरा भी हिचकिचाते नहीं। शालीनता, नम्रता एवं सादगी से उन्हें परहेज है। वे बड़ों की बात नहीं मानते और अक्सर उनका अनादर करते हैं। फैशन की बढ़ती बुरी प्रवृत्ति आदत के कारण अनेक प्रकार के अपराध होते हैं, नैतिक पतन भी होता है। अनेक प्रकार की सामाजिक बुराइयां, चरित्रहीनता तथा अनैतिक अपराधों के लिए बढ़ता फैशन ही जिम्मेदार है। बढ़ती हुई फैशन बढ़ती हुई फैशन पत्रिकाएं तथा टीवी पर दिखाए जाने वाले फैशन शो भी आग में घी का काम करते हैं। टीवी पर प्रसारित किए जाने वाले फैशन चैनल पर तो हर समय विश्व के अनेक मॉडल आपत्तिजनक आपत्तिजनक दिखने में बुरा, आपत्तिजनक ढंग से रैंप पर जिस प्रकार कैटवॉक करते हैं, समाज के पतन के लिए उत्तरदायी एवं बहुत अधिक घातक घातक का अर्थ खतरनाक है। विद्यार्थियों में नैतिक मूल्यों, मूल्य जैसे सत्यवादिता, दयालुता, निष्कपटता, किसी को धोखा न देना, सदाचार, संतोष, आपस में सहयोग की भावना जैसे गुणों का पतन हो रहा है, जो ठीक नहीं। हमारे पूर्वजों ने एक लंबे और गहन, गहरे अध्ययन के बाद मनुष्य के लिए एक सभ्य समाज की संरचना के लिए हर क्षेत्र में कुछ आदर्श क्या होते हैं, जैसे बड़ों का सम्मान करना, बड़ों की इज्जत करना, सत्य बोलना, कुछ मूल्य, कुछ सीमाएं, लिमिटेशंस निर्धारित की थी, तो जिनका पालन करने में भारतीय संस्कृति विश्व में पूजनीय बनी। परंतु आज उन्हीं आदर्शों की अवहेलना से आज हम उन्हीं अवहेलना मतलब अनादर कर रहे हैं, बड़ों का आदर नहीं कर रहे हैं, सत्य का पालन नहीं कर रहे। अवहेलना से हमारे नैतिक मूल्यों का, नैतिक मूल्य ऊपर मैंने बताए हैं, नैतिक मूल्यों का पतन हो रहा है। भारतीय नारी भारतीय ना, भारतीय नारी जिसकी सुंदरता तथा श्रृंगार उसकी लज्जा हुआ करती थी, आज दिखाई नहीं देती है। युवक युवतियों पर माता पिता का कोई अंकुश नहीं रहा। गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड आधुनिक फैशन है। देर रात तक घर से बाहर रहना, क्लब में पार्टी, ड्रिंक व डांस करना, ये सब पाश्चात्य संस्कृति का प्रभाव है। प्रेम विवाह इसी संस्कृति की देन है। वैसे तो एक सीमा तक फैशन करना कोई बुरी बात नहीं है, पर फैशन जब हाथ पार करने लगे, फूहड़पन बन जाए तो अशोभनीय शोभा नहीं देता है। फैशन करने वालों को ये ध्यान रखना चाहिए कि हम जो भी वस्त्र पहने, जैसा भी श्रृंगार करें, वह सब हमारी सुंदरता में तब तक चार चांद लगाएगा जब तक सबको लुभाएगा, अच्छा लगेगा। और जब सीमा रेखा पार कर जाएगा तो वह हास्य का पात्र बना देगा। यहाँ पे ग है, बना देगा। फैशन पर उतना ही व्यय खर्च करना चाहिए जितना हम जितना हम अपने खर्च में से आसानी से निकाल सकते हैं। जिन लोगों को फैशन की वस्तुओं पर अधिक धन व्यय करने, खर्च करने की लत पड़ जाती है, वह हमेशा आर्थिक दबाव में रहते हैं। दूसरों की होड़ मुकाबले में अपनी स्थिति को बिगाड़ना कहीं भी, कहीं की भी अक्लमंदी नहीं है। निष्कर्ष, बढ़ते हुए फैशन से छुटकारा पाना आसान नहीं है, फिर भी एक मर्यादा तक फैशन को अपनाने में कोई हर्ज नहीं, क्योंकि फैशन एक ऐसी, यहाँ पे एक लिखा है, एक ऐसी प्रवृत्ति आदत है जिससे बचा नहीं जा सकता। इस दशा में, इस दिशा में सभी, यहाँ पे स लिखा है, सभी ओर से गंभीर प्रयास किए जाने चाहिए ताकि फैशन के द्वारा समाज की मर्यादा भंग ना हो तथा फैशन भारतीय संस्कृति के उच्च आदर्शों पर कुठाराघात चोट ना कर सके। तो मैंने सरल भाषा में ये निबंध लिखा है। अगर आपको इसका लेंथ ज़्यादा लगती है तो आप अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ प्लीज़ इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कीजिए। धन्यवाद।